नमस्कार दोस्तों, आप लोगों के साथ मैंने एक वीडियो साझा की कि किस तरीके से आप अपने बच्चों के लिए एनिमेटेड वीडियोस बना सकते हैं एजुकेशनल पर्पस के लिए और एक ऐप साझा किया जिसमें से बहुत सारी मुझे क्वेरीज आ रही हैं। पहली बात तो थैंक यू सो मच कि आपको वो वीडियो पसंद आई है, बट स्टिल उसके रिगार्डिंग बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं कि इससे प्रोफेशनली तरीके से हम वीडियोस कैसे शूट कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। और जो मेरी ये स्क्रीन आ रही है आप लोगों को और इस पर मैं बीच बीच में लिखती रहती हूँ, वो सब कैसे करते हैं, इसके रिगार्डिंग कंप्लीट जानकारी जो है आपको इस वीडियो में मैं देने की पूरी कोशिश करूँगी। तो देखिए दोस्तों, चलते हैं स्क्रीन की तरफ। अब मैं अगर आप लोगों को बताऊं कि ये जो ऐप दिख रहा है, जैसे मैंने आपको इसकी कंप्लीट डिटेल वीडियो जिसमें मैंने इसके बेसिक्स बताए हैं, वो वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी, ऊपर आई बटन में भी दे दूंगी, जिसमें आपको पता चल जाएगा कि इस तरीके से इसके बारे में जो इसकी बेसिक नॉलेज है। तो ये वो ऐप है ट्विनक्राफ्ट, जो आपको प्ले स्टोर में जाकर मिल जाएगा। तो चलिए मैं इस ऐप को क्या करती हूँ, क्लिक कर लेती हूँ। अब मैंने क्या किया, इस ऐप को क्लिक किया है और मैं अब अपने फ़ोन को लैंडस्केप मोड पे मैंने रख दिया। अब आपको मेरी जो इमेज है वो इस तरीके से, तो पहला इंटरफेस आपका ऐसा खुलेगा, आपको जो प्लस का बीच का साइन है ना, यहाँ पे क्लिक कर देना है। और अपनी इस फोटो को मैं थोड़ा छोटा कर देती हूँ, जिससे कि आप ऐप के कंटेंट को जो है समझ पाएँ। ओके, अब आप लोग यहाँ पे ध्यान देंगे कि ये इस तरीके का कोई भी एक इंटरफेस आपके सामने किसी भी कलर का खुल जाएगा। तो जो पर्पल कलर का आपको सारी चीज़ें जो आपको नहीं थोड़ी सी समझ में आई थी, वहाँ पर आपके कुछ क्वेश्चन थे, तो जो पर्पल कलर का आपको साइन दिख रहा है ना, आपको क्या करना है, इस पर्पल कलर के साइन को क्लिक करना है, तभी आपको बैकग्राउंड चेंज करना है। ठीक है, कहीं पर अगर आप बैक जाना चाहते हैं तो उस वक्त आप ये वाला जो साइन है बैक यहाँ पे लिखा हुआ होगा, इसे आपको क्लिक करना है। आपकी जो वीडियो है बनने के बाद आप उस वीडियो को फ़ोन में कैसे लेके जाएं, गैलरी में कैसे लेके जाएं, ये बड़ी समस्या आ जाती है। ये कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं जिनके ऊपर मैं डिस्कस कर रही हूँ। तो आप यहाँ से ये एक्सपोर्ट, यहाँ का पे बटन लिखा हुआ है, आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे और उस फाइल को नाम देंगे और उसे सेव कर देंगे, तो वो सीधा आपकी गैलरी में जाकर सेव हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं अपने फ्रेंड्स को शेयर करना तो यहीं से ऑप्शन आ जाता है, आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी उसे शेयर कर सकते हैं। बीच-बीच में आपकी वीडियो कैसी बन रही है, अच्छी या नहीं, ये आप इसे प्ले बटन से यूज़ करके, इस प्ले बटन से आप क्लिक करेंगे, आपकी वीडियो आप चेक कर सकते हैं कि अच्छा ऐसे बनी है, इसमें थोड़ी एडिटिंग होने की ज़रूरत है। कंप्लीट मतलब एक्सपोर्ट करने से पहले बार-बार आप उसे प्ले करके चेक कर सकते हैं कि आपकी वीडियो जो है वो सही डायरेक्शन में जा रही नहीं जा रही, जो कंटेंट आप अपने स्टूडेंट्स तक पहुंचाना चाहते हैं वो उस पर्पज़ के लिए है या नहीं है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें जिन्हें इस स्क्रीन पर होने वाली आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। और इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये जो आपको ये वाइट कलर का नीचे पूरा बॉर्डर दिख रहा है, उस पर ये एरो दिख रहा है, इसका क्या काम है कि यहाँ पर जैसे ही अभी आप, आ, बैकग्राउंड सेलेक्ट करके एक पूरी स्टोरी बनाना, फ्रेम करना शुरू करेंगे ना, तो उस वक्त आपको इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी कि आपको कंप्लीट स्क्रीन देखनी है तो आप इसे टच कर देंगे तो ये नीचे चला जाएगा। जैसे ही अभी देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, आपने इसे टच किया, ये स्क्रीन नीचे चली गई। आपने वापस से इसे टच किया तो स्क्रीन ऊपर आ गई। यहाँ पर इस आपको जो है आपका पूरा बार जो है वो दिखाई देगा जो भी आपने स्टोरीज बनाएंगी। अब इसे चलिए बना के मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। साथ ही साथ अगर हम इसमें बाहर से कुछ इमेजेस लाना चाहते हैं, कुछ कैरेक्टर्स लाना चाहते हैं तो वो भी ला सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए दोस्तों, हम लोगों को क्या करना है, इस पर्पल कलर के बटन को हमने टच किया और उसके बाद इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करती हूँ। सबसे पहला ऑप्शन आता है इसमें कैरेक्टर्स का। यहाँ से आप कोई भी कैरेक्टर जो है वो बहुत सारी इंडियन ऐप है तो इसमें इंडिया के बहुत सारे कैरेक्टर्स आपको दे रखे हैं। देखिए जो डाउनलोडेड नहीं है उनमें नीचे जो है ये आ रहा है ब्लैक कलर का साइन बना हुआ, और जो डाउनलोडेड है उनमें कोई साइन नहीं आ रहा है, तो कोई पैसे नहीं लगते डाउनलोड करने के, फ्री है, कॉपीराइट फ्री है। तो आप सारे कैरेक्टर्स को ईजिली यहाँ से इस पर क्लिक करिए और ये जो है ऑटोमेटिकली देखिए इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा, कोई इशू नहीं है। तो कोई सा भी कैरेक्टर ले सकते हैं। अब इसके बैकग्राउंड के बताऊं तो बहुत सारे बैकग्राउंड हैं इसमें, बहुत सारे बैकग्राउंड जो आप देख सकते हैं, कुछ डाउनलोडेड होंगे, कुछ नहीं डाउनलोडेड होंगे, जिन्हें सबसे ज़्यादा मैं यूज़ करती हूँ हॉस्पिटल के, मतलब मैक्सिमम सभी जगह के बैकग्राउंड है इसमें, तो आप इन्हें ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इंडिविजुअल अगर आप क्लास का बैकग्राउंड लेते हैं जहाँ सिर्फ टीचर टीचर दिखाना चाहते हैं, स्टूडेंट्स का रिस्पॉन्स नहीं दिखाना चाहते हैं आप, टीचर मान लीजिए कुछ एक्सप्लेन कर रही है, आपको छोटी सी एक वीडियो बना के भेजनी है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो आपने यहाँ से बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लिया है, उसके बाद आप एक टीचर ले लें बढ़िया सी, ये टीचर मुझे बहुत बढ़िया लगती है। अब ये हवा में लटकी हुई है ना, आप देखेंगे तो इसकी इधर से टच करते ही टीचर को, टीचर की सारी पोजीशंस चेंज हो जाती है, बट ये अभी हवा में है तो हम इस एरो से यहाँ पर इसे उठा के इसकी पोजीशन जो है, कोई भी पोजीशन जो है वो कर सकते हैं इन्हें, जैसे चाहे इनके मूवमेंट जो है वो करा सकते हैं, मतलब कोई इशू नहीं होने वाला उसमें आपको। तो अब मान लीजिए ये वाली चीज़ आपने कर ली, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी दोस्तों कि ऐड म्यूज़िक, अगर आप इसमें कंप्लीट कोई म्यूज़िक ऐड करना चाहते हैं, आपकी गैलरी में कोई म्यूज़िक है, आप सीधा सा यहाँ पे ऐड म्यूज़िक करिए। कुछ म्यूज़िक इन्होंने ऑलरेडी दे रखे हैं यहाँ पे, आप इन्हें बजा के देख सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑलरेडी कुछ इनबिल्ट म्यूज़िक हैं इस वीडियो के जो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए ये म्यूज़िक जो है मैंने ऐड कर दिया। अगर आप इस तो अब चलते हैं हम अगले ऑप्शन की तरफ। तो अगला ऑप्शन था हमारा इसमें अगर हम टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से हमने टेक्स्ट ले लिया और उसके बाद कुछ भी लिख दीजिए। आज मान लीजिए हम बच्चों को ए टू जेड जो है वो सिखाना चाहते हैं, तो ए टू जेड हमने इसमें लिख दिया और कुछ भी बेसिक जो इसका साइज़ आप यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं, जो भी आप बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं उसे ले जाइए और आप इसे यार इसे रोटेट कर सकते हैं। इसके सारे फंक्शंस जो हैं जब आप इस पर काम करेंगे ना तो आप जो है वो सीख जाएंगे, ठीक है। आपने यहाँ पे लिख दिया कि आज बच्चों तुम्हें ए टू जेड जो है वो बताया जाएगा। क्या है आपका अगला फंक्शन जो आ रहा है इसमें, import image. This is very important कि हम कोई इसमें जैसे मान लीजिए मैं ए फॉर एप्पल ही अभी बच्चों को जो है दिखाना चाहती हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, बच्चों को अपनी गैलरी में अगर आपके पास कुछ इमेजेस हैं इससे रिलेटेड तो आप अपनी एल्बम में जहाँ आपने सेव करके रखी हुई होंगी अपनी इमेजेस को देखिए, जाइए उसमें। मान लीजिए ए टू जेड की मेरे पास ये इमेजेस हैं, मैं बच्चों को ए फॉर एप्पल जो है सबसे पहले सिखाना चाहती हूँ, तो ये आपकी जो इमेज है, कब पहले तो पूरी स्क्रीन पे आ गई थी, जितना चाहे बड़ा छोटा रोटेट। तो हम इसे क्या करेंगे, बोर्ड पर मैं अपने आप को थोड़ा सा साइड कर लेती हूँ, यहाँ कर लेती हूँ। और ये देखिए दोस्तों, ब्लैक बोर्ड पे आपने बच्चों को शो कर दिया कि आप ए फॉर एप्पल जो है वो बच्चों को बताएंगे, ठीक। बट अभी तक क्या है, बच्चे नहीं सीख रहे हैं। अब जब तक टीचर बोलेगी नहीं, जब तक बच्चों को नहीं समझ में आने वाली। तो आपको मैंने ये बता दिया कि इंपोर्ट आप किस तरीके से करते हैं, यहीं पर ऑप्शन है। और आप इंपोर्ट जीआईएफ भी कर सकते हैं, जो आपके जीआईएफ होते हैं, अगर आपने कहीं सेव कर रखे हैं, आपने बना रखे हैं, उन्हें भी बनाने का तरीका होता है। अगर आप कमेंट करेंगे तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि जीआईएफ आप कैसे बना सकते हैं, एजुकेशनल जीआईएफ किसी भी चीज़ के किसी इमेज को लेकर आप कैसे बना सकते हैं, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो अभी फ़िलहाल के लिए क्या कहते हैं, आपने अब टीचर की बोलने की बारी आई है, ठीक है। टीचर ने कुछ भी बोला है तो उसके लिए हमें क्या करना है, टीचर को बुलवाना है। टीचर का माइक जो है वो स्टार्ट करेंगे। अच्छा बच्चों, आप सभी मेरे साथ बोलेंगे, A, A for apple, A for apple, A for ant, ant is eating an apple. Wow, can you see? Ant is eating an apple. Very nice. तो इस तरीके से छोटी-छोटी क्लिपिंग्स जो है आप बच्चों के लिए भी ये प्रोसेस हो कि अब एक बार हम चेक कर लेते हैं।
अच्छा बच्चों, आप सभी मेरे साथ बोलेंगे। A, A for apple, A for apple, A for ant, ant is eating an apple.
तो इस तरीके से आपने देखा कि कंप्लीट टीचर ने जो है टॉपिक को एक्सप्लेन कर दिया है उसके। तो अभी क्या करेंगे आप कि अभी टीचर को आपने देख लिया बोलते हो, बट दिक्कत क्या आती है, टीचर की स्पीड अगर तेज हो रही है बहुत ज़्यादा बोलने की या बहुत स्लो बोल रही है तो उसे भी आप आगे पीछे कर सकते हैं, स्पीड को कम ज़्यादा कम ज़्यादा जो है कर सकते हैं, उसका बिल्कुल कोई इशू नहीं आता। तो यहाँ जो है आपने बच्चों मतलब टीचर ने बोला, बट आप चाहते हैं कि बच्चे आ जाएँ क्लास में, तो अब आप क्या करेंगे, हमें फिर से वही है कि हमें फिर से बैकग्राउंड जो है वो चेंज करना होगा। पर इसके लिए एक चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना होगा जो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ से ये वाली जो लेयर थी जिसकी मैं बात कर रही थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका कि अब यहाँ पर टीचर वाला पार्ट यहाँ पर खत्म हो गया, आपको नेक्स्ट पेज में कुछ और दिखाना है, नेक्स्ट स्लाइड में मतलब मान लीजिए कुछ और दिखाना है, तो उसके लिए आपको नेक्स्ट स्लाइड ओके करनी होगी। जैसे ही आप ओके करेंगे तो दूसरी स्लाइड आ जाएगी, दूसरी स्लाइड भी सेम आएगी जो आपकी पहली है, यानी आपने पहली वाली को कॉपी किया है, बट आप आपकी जो दूसरी स्लाइड है इसमें आपको चेंजेस करने होंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको क्लास चाहिए, तो आपने क्लास वाला जो है आपका ये वाला मान लीजिए बैकग्राउंड आपने ले लिया। यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो है आपके बैठे हुए आपको दिखाई देंगे, कैरेक्टर्स जो है। अब जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं बच्चों की तरफ वाली जो बोर्ड पे थे, यहाँ पर आपकी टीचर थी, इन सबको आप जो है हटा देंगे, ठीक है। अब ये आपकी क्लास आ गई, ये आपके कैरेक्टर्स आ गए। मैं अपने आप को सेट करती रही, मैं अपने आप को भी दिखाऊंगी। यहाँ पर हमने ए टू जेड लिखा था, इसे हम इसे भी हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब ये ओरिजिनल हमारी क्लास आ गई। अब हमें क्या करना है, अपनी क्लास के जो कैरेक्टर्स हैं हम उनमें कुछ और कैरेक्टर यहाँ पे लाना चाहते हैं, क्योंकि हमें पूरी भरी हुई क्लास दिखानी है ना। तो अब हम कुछ कैरेक्टर्स ऐसे जो हमारे कैरेक्टर हमारे हिसाब से बोलेंगे, कुछ कैरेक्टर्स जो हैं हमने ये इसमें लेके आ गए। अब हम इसे बुलवाएंगे। मैम मैम मैं बोल के दिखाऊं, A, A for apple, an ant is eating an apple. सही बोला ना मैम? तो अब जो है आप इसे टेस्टिंग कर सकते हैं।
मैम मैम मैं बोल के दिखाऊं? A, A for
कुल मिला के बात यह है कि इन्होंने आपने जो भी बुलवाएंगे, ये बाकी कैरेक्टर तो इमेज में है, ये रियल मतलब ऐसे नहीं है जो आपको हिलते हुए दिख रहे हैं। जो कैरेक्टर आप ऐड करेंगे वही कैरेक्टर जो है वो बोल सकता है, बाकी अदर कैरेक्टर्स जो है वो आपके मूव नहीं करेंगे। बहुत सारे मतलब इसमें बैकग्राउंड्स हैं, आप जो चाहे वो सेलेक्ट कर सकते हैं। सारी क्लास में सारे बच्चे अगर आप अपनी मर्जी से बिठाना चाहते हैं तो वो वाला ऑप्शन भी है आपके पास, उसमें कोई इशू नहीं है। इसके बाद आपने दोनों, जब भी दोनों स्लाइड्स को आपने अलग-अलग कैरेक्टर्स को बुलवाना है तो हर बार अलग-अलग स्लाइड्स आपको लेने की ज़रूरत पड़ेगी। अब मान लीजिए कोई दूसरा बच्चा आपको लेके आ रहा है तो मैंने थर्ड स्लाइड पे क्लिक कर दिया है, अब मुझे एक और कैरेक्टर की ज़रूरत पड़ गई, ठीक है, तो मैंने जो है वो टॉम को लेके आ गई। इससे कैसी भी एजुकेशनल स्टोरी वीडियोज़ जो है आप अपने बच्चों के लिए क्रिएट कर सकते हैं। तो ये दोनों यहाँ पर बैठ गए हैं और इनके फेशियल एक्सप्रेशंस को भी देखिए किस तरीके से मूव कर सकते हैं और साथ-साथ वो भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा एंग्री है, फिर यहाँ पर ये हंसने लगेगा, लाफ, ये बिल्कुल नॉर्मल वाला है। ये देखिए ऊपर टॉप में आ रहे हैं ना सारे एक्सप्रेशन जो है, आप कोई से भी एक्सप्रेशन जो है इससे करवा सकते हैं बच्चे से। अगर आप चाहते हैं फ़ोन लेके देखिए किस तरीके से जो बच्चा है वो एक्सप्रेशन देता है फ़ोन वाले, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा गुस्से एकदम आग बबूला जैसे कह दिया वैसे वाले एक्सप्रेशन बच्चा दे रहा है। और इनके माइक्स का ध्यान रखें कि जो बच्चा है जिससे मतलब जो भी कैरेक्टर है जिससे आप बुलवा रहे हैं उसके माइक को उसके पास प्लेस करके रखें। तो ये कंप्लीट आपका प्रोसेस है, आपको मैंने बता दिया है कि इसमें ये सारे फंक्शंस अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी बहुत ही बेहतरीन इमेज बनेगी। अब बात आती है कि मेरी जो इसमें दिख रही है, तो जब आप इस तरीके की एनिमेटेड वीडियोस बनाएं तो उसमें अपनी इमेज दिखाने की आपको मुझे नहीं लगता ज़रूरत है, फिर मतलब क्या कैरेक्टर, एक ह्यूमन बीइंग का कैरेक्टर बीच में आ जाता है। बट फिर भी अगर आप जानना चाहते हैं कि ये वाली जो मेरी इमेज है वो कैसे आ रही है, तो मैं आपको बता दूं कि इसके लिए मैं स्क्रीन रिकॉर्डर यूज़ कर रही हूँ, जिससे कि मैं पूरा ऐप फंक्शनिंग अपनी शक्ल आपको दिखा पा रही हूँ। इसे कैसे यूज़ करते हैं, जो लिख पा रही हूँ उसे कैसे यूज़ करते हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं वो मैं ऑलरेडी उसके ऊपर वीडियो बना चुकी हूँ चैनल पे, तो आपको उसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, मैं आई बटन में उसका लिंक दे रही हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रही हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो ये वाली ब्रश वाली जो वीडियोस होती हैं या अपनी फ़ोटो दिखाने वाली जो स्क्रीन रिकॉर्डर होते हैं वो कैसे काम करते हैं, कंप्लीट उसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे इसी पे शेयर की है, आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, आप लोग ज़रूर देखें। अब बात आती है कि मेरी एक स्टोरी बन गई, मैं एक बार इसे चेक कर लेती हूँ। देखिए
अच्छा बच्चों, आप सभी मेरे साथ बोलेंगे।
मतलब जितना चाहे आप इसमें क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं।
A, A for apple, A for apple, A for ant.
देखिए बैकग्राउंड में म्यूजिक भी है,
Ant is eating an apple.
जो चाहे अपनी तरफ से भी म्यूजिक आप इंपोर्ट कर सकते हैं।
Wow! Can you see? Ant is eating an apple. Very nice. Ma'am, ma'am, मैं बोल के दिखाऊं? A, A for apple. An ant is eating an apple. सही बोला ना मैम?
फिर दूसरा कैरेक्टर आ गया था, दूसरे कैरेक्टर के लिए मैंने कोई वॉइस डाली नहीं थी। तो इस तरीके से फिर लास्ट में आपको दिक्कत आ रही है कि वीडियो सेव कैसे करें। तो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि आपको क्या करना है, ये वाला जो यहाँ पर जो साइन आ रहा है ना आपको, ये ये इस पर आपको क्लिक करना है, ये है एक्सपोर्ट। जैसे ही आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, इस मूवी को नाम देंगे, नाम दे दिया मान लीजिए मैंने पी, आपने किया डन, डन करके एक्सेप्ट करना है, एक्सेप्ट करके नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करके दो ऑप्शन आ रहे हैं, फ्रेंड्स के साथ यहीं से शेयर करेंगे या गैलरी में सेव करना चाहेंगे। अगर इनकेस आपके फ़ोन में भी कोई दिक्कत आ जाती है और ये चीज़ यहाँ से हट जाती है, तब भी ये एज इट इज़ आपके जो ये ट्विन क्राफ्ट है इसके फोल्डर में ये चीज़ सेव रहती है, तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और बस यहाँ से आप इसे पोस्ट का बटन दबा दीजिए और कुछ टाइम लेगी ये और उसके बाद सीधा आपकी गैलरी में जाके सेव हो जाएगी। दोस्तों अब मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इस तरीके से समझ में आएगा कि ट्विन क्राफ्ट के साथ कार्टून वीडियोज़ कैसे बना सकते हैं। बल्कि इसके अलावा भी बहुत सारे ऐप्स हैं जहाँ से आप बहुत बेहतरीन कार्टून एनिमेटेड वीडियोज़ बना सकते हैं। जिन्हें कैसे बनाते हैं इसकी वीडियो मैं बहुत जल्द आप लोग के साथ साझा करूंगी। और बहुत सारे ऐप्स हैं जिनको मैं साझा करूंगी जो आपकी एजुकेशन क्वालिटी को इंप्रूव कर सकते हैं और डे टू डे लाइफ में एक टीचर को पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो पता है ना आपको क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है। और अगर अभी तक आप इस टीचिंग कम्युनिटी का पार्ट नहीं बने हैं, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है भाई, वो बिल्कुल फ्री होता है। Thank you so much friend, thank you so much for coming to my channel.